हेलो एबरीवन मैं हूँ अक्षिता गुपता आपका स्वागत है मेरे चानल फोडी मोडी में मेरी आज की रेसिपी है वेज बिरियानी इस बिरियानी को हम किसी ऑथेंटिक तरिके से नहीं बनाएंगे इसे हम एक बहुत ही क्वेक तरिके से बनाएंगे जिसे ही करीब आदे गांटे में बन करके त्यार हो जाएगी तो चली बनाना शुरू करते हैं वेजटेबल बिरियानी मैंने यहां डेड़ कव बास्मती चावल लिया है इसे अच्छे से धो लिया उसके बाद इसे पंदरा मिनिट के लिए भिको दिया था इसे हम एक सीटी दे करके पका लेंगे मैं यहां कुकर में पकाने वाली हूँ इसे एक सीटी से जादा ना पका है हमने चावल को भिको कर रखा यह जल्दी पक जाएगा और साथ ही थोड़ा बहुत बिरियानी के साथ भी पकेगा इसमें आधे नीवू का रज डाल दें ताकि चावल रिक्तम खिले खिले बने मैंने डेड़ कप चावल में करीब डेड़ कप पानी डाला है कोकर कर ढखकर लगा ले सबसे पहले हम मसाला पीस करके त्यार कर लेंगे मैंने यहाँ दो प्याज लिया है इसमें दो हरी मिच डाल दें आधा इंच अत्रक दस से बारा लेस्टम की कलिया हाफ टीस्पून जीरा हाफ टीस्पून काली मिर्श इसे बारिक पीस लें इसे पीसते समय बिलकुल भी पानी ना मिलाएं मसाला बारिक पीस करके तयार है कड़ाई में तीन बड़ा चमज घी डाल दें घी से इसका फ्लीक बहुत ही अच्छा आएगा अगर अब घी नहीं डालना चाहते हैं तो आप टेल भी डाल सकते हैं अब इसमें दस से बारा काचु डाल दें काजु को अब फंका फ्राय करके निकाल दोगे इसमें हम खड़ी मसाले डाल देंगे जैसे की मिर्ची तेज पत्ता लॉंग चोटी लाइची बड़ी लाइची काली मिर्च अब इसमें प्याच का पीसा को मसाला डाल दें अब इसमें हम तमाटर डाल देंगे मैंने दो पड़ी तमाटर को पीस लिया है तमाटर अच्छे पगड़े हैं अब इसमें तुक्के मसाले डाल देंगे इसमें आफ तीस्पून हल्गी डालें तो बन तीस्पून गरब मसाला बन तेबल स्पून बिरियानी मसाला इसमें एक बड़ा चुम्मच सूखा पुदीना डाल रही हूं आपके पुदीना पती अधाग पर पारी पटा पुदीना पती डाल दें पुदीना से बिरियानी पते इस वक्त ही अच्छा आएगा कि अजिका अब इसमें हम ब ड़ी डालागे द ही डाले से पहले आप प्लेम बंद कर दे ताकि जब आप इसमें ड़ी डालें तो दढ़ी पटे ना इसमें दो बड़ा चमाल अज याफी डाल दो इसा पेट लें दही अच्छे से मिक्स हो गई है, फ्लेम को आन कर लें, दही और सोखे मसाले सब अच्छे से पक गए हैं, अब इसमें हम कुछ सबजी आ डाल देंगे, मैंने यहाँ पे गोबी, शिम्ला मिर्श और मटर भी आ रहें, अब के पास गार्जर या दूसरी कोई भी सबजी को सब्सका को मैं कंचा दूसरी को पकार गया, अब इसके अब अच्छानした नमटर अब तब देंगे, समरी दोचाँ उतना, सबादिला को जाए, tempo कर दीगार्ग, इसमें एक सब पागी टालगो, अब मीलियम तो हाइप लेंगें को गोगी मतर को सब अचे से पकार लींगे, अ मैंने गोब्रियों मटर को इच्छे से पकाड दिया है अब इसमें बारिक कटा हरा दुनिया डाल दें प्राइए की हुए काजू और अधर का पनीर ये पनीर मैंने घर पे बनाया है इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में मिल जाएगा इसका इसका अच्छे से मिक्स कर लें इसे हम दो मिनिट के लिए और रोपकर कपने देंगे देखें मसाले में से गी बाहर आ गया है मसाला पुराद दूपी गया है अब इसमें हम चावल मिला लेंगे देखें एक सीटी में चावल की ने अच्छे से पक गया है अब खिला खिला बनाएं इसे इसमें डाल के लिए अच्छे से अच्छे से मिक्स कर लें देखें चावल बिरियानी में अच्छे से मिक्स हो गया है अब लो फ्लेम पर ही हम इसे पाच मिनट के लिए डब कर पकने देंगे जिससे चावल थोड़ा और अच्छे से फूल जाएं देखें बिरियानी बन करके त्यार है किती अच्छी बिरियानी बनी है चावल अच्छे से फूल गया है मसालों के साथ मिक्स हो गया है बहुत अच्छी बिरियानी बनी है तो मेरी इस रेसिपी के बारे में आपकी क्यारा है मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं इस रेसिपी को लाइक करें, जादा से जादा शेयर करें और मेरे चानल को सब्सक्राब करना बिल्कुल न भुरें ठैंकी पर वाचें, बाइ-बाइ